नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। Indira Gandhi National Open University, Bachelor's Degree Programmes, BA English and Hindi, Elective Courses, Hindi, BHDE 101 Hindi गद्य, भाग एक हिंदी में ऐच्छिक पाठ्यक्रम। हिंदी गद्य, खंड एक हिंदी गद्य का स्वरूप और विकास, इकाई एक हिंदी गद्य का विकास। 1.0 उद्देश्य। आप हिंदी के ऐच्छिक पाठ्यक्रम माइनस एक की पहली इकाई पढ़ने जा रहे हैं। इस इकाई में हिंदी गद्य के विकास का परिचय दिया गया है। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप गद्य और पद्य में अंतर कर सकेंगे। अंग्रेजों के शासन के दौरान भाषा संबंधी विभिन्न दृष्टिकोणों को समझ सकेंगे। खड़ी बोली गद्य की आरंभिक स्थितियों का उल्लेख कर सकेंगे। भारतेंदु और द्विवेदी युग के गद्य साहित्य के विकास का उल्लेख कर सकेंगे। प्रेमचंद और उनके बाद के कथा साहित्य के विकास को संक्षेप में समझा सकेंगे। हिंदी के गद्य रचनाकारों के योगदान का उल्लेख कर सकेंगे। 1.1 प्रस्तावना। हिंदी ऐच्छिक पाठ्यक्रम एक के अंतर्गत ये पहली इकाई है। इसमें हिंदी गद्य के आरंभ, विस्तार और विकास के बारे में बताया गया है। हिंदी साहित्य का इतिहास एक हजार साल से अधिक का है। इसे प्रायः चार खंडों में विभाजित किया जाता है: आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल। आधुनिक काल से पूर्व का साहित्य मुख्यतः पद्य में है। गद्य की कुछ रचनाएं अवश्य प्राप्त हुई हैं, लेकिन हिंदी साहित्य परंपरा में उनका विशेष महत्व नहीं है। गद्य की वास्तविक शुरुआत आधुनिक युग में ही हुई। ऐसा क्यों हुआ और गद्य के विकास की दशा क्या रही, इसी पर हम इस इकाई में विचार करेंगे। 1.2 गद्य साहित्य। आप उपन्यास पढ़ते होंगे, कहानियां भी आपने पढ़ी होंगी या लेख भी पढ़े होंगे, किंतु क्या आपने कभी सोचा है कि साहित्य के इन रूपों का विकास कैसे हुआ? इस इकाई में हम इस बात पर विचार करेंगे कि साहित्य के अंतर्गत गद्य का विकास किस प्रकार हुआ। आपने कबीर, तुलसीदास, सूरदास, मीरा आदि की रचनाएं पढ़ी होंगी। आपने अनुभव किया होगा कि उपन्यास और कहानी से कबीर, सूर, मीरा और तुलसी की रचनाएं भिन्न प्रकार की हैं। साहित्यिक भाषा में कबीर, सूर, मीरा आदि की रचनाओं को छंदोबद्ध रचना या पद्य या काव्य कहा जाता है, जबकि उपन्यास, कहानी, निबंध आदि को गद्य। इसे और स्पष्ट रूप से समझने के लिए आप कबीरदास की इन पंक्तियों को देखिए। सुखिया सब संसार, खावे और सोवे, दुखिया दास कबीर, जागे और रोवे। अब नीचे दी गई इन पंक्तियों का मिलान कबीरदास की उपर्युक्त रचना से करें। ये पंक्तियां आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के निबंध नाखून क्यों बढ़ते हैं से उद्धृत की गई हैं। बच्चे कभी कभी चक्कर में डाल देने वाले प्रश्न कर बैठते हैं। अल्पज्ञ पिता बड़ा दयनीय जीव होता है। मेरी छोटी लड़की ने जब उस दिन पूछ लिया कि आदमी के नाखून क्यों बढ़ते हैं, तो मैं कुछ सोच ही नहीं सका। दोनों उदाहरणों की तुलना करने पर आप स्पष्ट रूप से पहचान जाएंगे कि भाषा के इन दो प्रयोगों में क्या अंतर है। छंदोबद्ध रचना में गेयता तथा लय होती है, जबकि गद्य में भाषा व्याकरण के अनुरूप होती है। समस्त विश्व साहित्य में आरंभ से ही काव्य रचना का प्रमुख स्थान रहा है।
भारत में जहां रामायण, महाभारत जैसे महाकाव्यों की रचना हुई, वहां यूनान में इलियड, ओडिसी आदि लिखे गए। काव्य के अलावा नाटक भी लिखे गए। उनमें भी काव्य की भाषा का प्रयोग अधिक हुआ है। प्रश्न उठता है कि आधुनिक युग से पूर्व गद्य की बजाय पद्य में ही रचना क्यों होती रही? अपनी गेयता, छंदोबद्धता और लय के कारण काव्य को याद रखना सरल था। पहले जमाने में मुद्रण की सुविधाएं कम थीं, इसलिए मौखिक परंपरा से पीढ़ी दर पीढ़ी साहित्य को आगे बढ़ाने में काव्य की भाषा सहायक थी। प्राचीन काल में गद्य में साहित्य रचना न होती हो, ये बात नहीं है, पर इस प्रकार की रचनाएं संख्या में काफी कम थीं। भावों की अभिव्यक्ति के लिए जहां काव्य रचना की जाती थी, वहां सैद्धांतिक निरूपण के लिए गद्य का भी प्रयोग होता था। संस्कृत साहित्य में भी गद्य का प्रयोग हुआ है। बाणभट्ट ने कादम्बरी की रचना गद्य में ही की थी। आप सब पंचतंत्र से भी परिचित होंगे। इसके लेखक थे विष्णु शर्मा। ये ग्रंथ भी गद्य में रचित है। अब आपके मन में ये प्रश्न उठ रहा होगा कि आधुनिक युग में काव्य की प्रमुखता के बावजूद गद्य में लेखन क्यों शुरू हुआ और इसके क्या क्या कारण थे। शुरू से ही आपस में विचार विनिमय के लिए एक अलग प्रकार की भाषा का प्रयोग होता था। ये साधारण बोलचाल की भाषा थी और इसका रूप काव्य से अलग था। भाषा के इसी रूप को गद्य कहा गया था। भाषा का वह रूप जो उसकी व्याकरणिक संरचना के सर्वाधिक नजदीक हो, गद्य कहलाता है, जबकि पद्य में प्रमुखता व्याकरणिक नियमों की नहीं, छंद, लय और भाव की होती है। गद्य में लेखन वैसे तो प्राचीन काल से ही होता आ रहा था, लेकिन इसकी प्रमुखता मुद्रण प्रणाली के अस्तित्व में आने और समाचार पत्रों के प्रकाशित होने के बाद ही हुई। भारत में मुद्रण की आधुनिक प्रणाली का आरंभ अंग्रेजों के आने के बाद हुआ और समाचार पत्रों का आरंभ इसके बाद हुआ। मुद्रण की आधुनिक प्रणाली और यातायात के तेज साधनों ने समाचार पत्रों, पत्रिकाओं और पुस्तकों के प्रकाशन को प्रोत्साहित किया। इनके लिए गद्य की भाषा ही उपयुक्त थी। मुद्रण प्रणाली और यातायात के आधुनिक साधनों का जैसे जैसे फैलाव होता गया, वैसे वैसे गद्य लेखन को भी प्रोत्साहन मिलता गया। 1.3 हिंदी गद्य की पृष्ठभूमि। अब हम हिंदी गद्य साहित्य के लेखन और विकास की चर्चा करेंगे और देखेंगे कि हिंदी गद्य किस प्रकार विकसित होकर वर्तमान रूप में हमारे सामने आया। आधुनिक काल के आरंभ से पहले अर्थात 19वीं शताब्दी से पूर्व अन्य भारतीय भाषाओं की तरह हिंदी भाषा में भी गद्य की रचनाएं बहुत अधिक नहीं थीं। 1.3.1 ब्रजभाषा गद्य। हमने बताया है कि ब्रजभाषा साहित्यिक भाषा थी और भाव विचार को व्यक्त करने के लिए पद्य में इसका प्रयोग होता था, लेकिन इस भाषा के बोलचाल के रूप का प्रयोग भी साहित्य में होता था। आप ये तो जानते ही होंगे कि विद्वानों की भाषा आम आदमियों की भाषा से अलग होती है और वे आपस में एक अलग प्रकार की भाषा का प्रयोग करते हैं। प्रायः साहित्य में ऐसी ही भाषा का प्रयोग होता है। इसके ठीक विपरीत जनसाधारण की भाषा बोलचाल की होती है। इसलिए जब कोई विद्वान या उपदेशक अपने मत का प्रचार करना चाहता है तो उसे जनसाधारण की भाषा में अपने मत या विचार को समझाना पड़ता है। इस प्रकार गद्य के प्रणयन का एक कारण ये भी है कि इसके प्रयोग से लेखक अपना संदेश जनता तक सुगमता से पहुंचा सकता है।
आरंभिक ब्रजभाषा गद्य का प्रयोग इसी उद्देश्य से हुआ है। काव्य ग्रंथों को आम जनता तक पहुंचाने के लिए टीकाएं लिखी गईं। ये टीकाएं गद्य की भाषा में दिखाई पड़ती हैं। उस काल की गद्य रचना का एक उदाहरण देखिए। श्री गुरु परमानंद तिनको दंडवत है। है कैसे परमानंद, आनंद स्वरूप है शरीर जिन्ही का जिन्ही के नित्य ते शरीर चेतनी अरु आनंदमय होतु है। हिंदी साहित्य का इतिहास, रामचंद्र शुक्ल परी 222, सम संवत 2048 से उद्धृत। उपरिलिखित गद्य रचना का काल संवत 1400 के आसपास माना जाता है। इस उदाहरण से यह स्पष्ट है कि पद्य के साथ गद्य का लेखन भी होता रहता था। ब्रजभाषा गद्य का प्रामाणिक रूप सत्रहवीं शताब्दी उत्तरार्ध की दो रचनाओं, चौरासी वैष्णवन की वार्ता तथा दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता औरंगजेब के काल की रचना में मिलता है। इनमें वैष्णव भक्तों की महिमा व्यक्त करने वाली कथाएं लिखी गई हैं। इनकी रचना भक्तिभाव के प्रचार के लिए की गई थी। इनमें से नीचे दिए गए उदाहरण में आप स्पष्ट देखेंगे कि इनमें गद्य भाषा व्यवस्थित तथा बोलचाल के रूप में है। सो श्री नंदगाम में रहतो हतो, सो खंडन ब्राह्मण शास्त्र पढ़ियो हतो, सो जितने पृथ्वी पर मत है सबको खंडन करतो, ऐसी वाको नेम हतो। याही ते सब लोगन ने वाको नाम खंडन पार्यो हतो। हिंदी साहित्य का इतिहास, रामचंद्र शुक्ल परी 222 से उद्धृत। इसी प्रकार भी संवत 1660 के आसपास भक्त नाभादास की रचना अष्टयाम में ब्रजभाषा गद्य का जो रूप देखने को मिलता है उसकी भाषा भी सामान्य बोलचाल की ही है, हालांकि वो कुछ अधिक परिमार्जित है। तब श्री महाराज कुमार प्रथम वशिष्ठ महाराज के चरण छुई प्रणाम करत भये। फिर ऊपर वृद्ध समाज तिनको प्रणाम करत भये। फिर राजाधिराज जू को जोहार करिके री महेंद्रनाथ दशरथ जू निकट बैठते भये। पढ़े लिखे लोग बोलचाल के इस मिश्रित रूप को फारसी लिपि में लिखने लगे। इस नई शैली को हिंदुई, हिंदवी, हिंदी, रेख्ता और आगे चलकर उर्दू नाम दिया गया। शायरों ने इसमें शायरी करनी आरंभ की। चौदहवीं शताब्दी में अमीर खुसरो ने खड़ी बोली में पहेलियां और मुकरियां लिखी। अमीर खुसरो रचित पहेली का एक उदाहरण देखिए। एक थाल मोती भरा, सबके ऊपर औंधा धरा, चारों ओर वो थाली फिरे, मोती उससे एक न गिरे। अमीर खुसरो के बाद खड़ी बोली का विकास दक्षिण के राज्यों में हुआ। दक्षिणी हिंदी के रूप में वहां चौदहवीं से अठारहवीं शती तक अनेक साहित्यिक ग्रंथों की रचनाएं हुई, जिनमें गद्य की रचनाओं का महत्वपूर्ण स्थान है। ख्वाजा बंदा नवाज गैसू दराज 1322, 1433, शाह मीरा जी देहांत 1496, बुरहानुद्दीन जानम 1544, 1583 और मुल्ला वजी जैसे साहित्यकारों ने अपनी काव्य रचनाओं के साथ गद्य ग्रंथ भी लिखे। मुल्ला वजी ने 1635 ई में प्रसिद्ध गद्य ग्रंथ सब रस की रचना की, जिसका आरंभ इस प्रकार से होता है। नकल एक शहर था। शहर का नाम सीस्तान। इस सीस्तान के बादशाह का नाम अक्ल, दीन और दुनिया का सारा काम उस तय चलता, इसके हुक्म बाद जरी कहीं नहीं हिलता। वो चार लोगों में इज्जत पाए। इस प्रकार दक्षिणी हिंदी में लगातार गद्य साहित्य का विकास होता रहा।
मुगल साम्राज्य ने खड़ी बोली के विस्तार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। मुगल साम्राज्य के विस्तार के साथ साथ खड़ी बोली का भी विस्तार होता गया। खड़ी बोली मुगलों के समय में संपर्क भाषा हो गई थी। जब अंतिम शक्तिशाली मुगल बादशाह औरंगजेब की मृत्यु हुई तो विशाल साम्राज्य को संगठित रखने की शक्ति बाद के किसी शासक में नहीं रही। दिल्ली, आगरा आदि पश्चिमी शहरों के स्थान पर लखनऊ, पटना, मुर्शिदाबाद आदि पूर्वी शहर समृद्ध हो चले। इसी कारण व्यापार की उन्नति के लिए व्यापारी वर्ग पूर्वी शहरों की ओर जाने लगे। चूंकि खड़ी बोली अब तक संपर्क भाषा बन चुकी थी, इसलिए इन व्यापारियों के साथ खड़ी बोली भी विस्तार पाती गई। इस प्रकार खड़ी बोली में गद्य की क्षमता का विकास होने लगा और उसमें गद्य की रचनाएं होने लगी। खड़ी बोली गद्य का प्रामाणिक रूप हमें मुगल बादशाह अकबर के दरबारी कवि गंग की रचना चंद छंद वर्णन की महिमा में मिलता है। इसका रचना काल सन 1570 ई स्वीकार किया गया है। निम्नलिखित उदाहरण में आप दरबारी प्रभावयुक्त शिष्ट और परिष्कृत खड़ी बोली गद्य का रूप देखेंगे। इतना सुन के पातशाह जी श्री अकबर शाही जी आध सेर सोना नरहरदास चारण को दिया। इनके डेढ़ सेर सोना हो गया। रास बंचना पूरन भया, आम खास बरखास हुआ। साहित्य में स्थान बनाने के लिए किसी भाषा को समय की अपेक्षा होती है। खड़ी बोली के साथ भी ऐसा ही हुआ। खड़ी बोली गद्य का विकास धीरे धीरे हो रहा था। सन 1741 ई में पटियाला दरबार के रामप्रसाद निरंजनी द्वारा रचित भाषा योग वासिष्ठ से हम इस विकास की श्रृंखला को जोड़ सकते हैं। आप इस उदाहरण को देखें। हे राम जी, जो पुरुष अभिमानी नहीं है वो शरीर के इष्ट अनिष्ट में राग द्वेष नहीं करता क्योंकि उसकी शुद्ध वासना है। मलिन वासना जन्मों का कारण है। ऐसी वासना को छोड़कर जब तुम स्थित होंगे तब तुम करता हुए भी निर्लेप रहोगे। हिंदी साहित्य का इतिहास, रामचंद्र शुक्ल परी 226। इस उदाहरण को देखकर क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि यह आज की परिमार्जित गद्य रचना के काफी निकट है? खड़ी बोली कम समय में ही साहित्य में स्थान पा गई और तेजी से इसमें गद्य का विकास हुआ। आगे हम इस पर विचार करेंगे कि किन किन कारणों से इतनी शीघ्रता से इसका विकास हुआ। 1.4 हिंदी गद्य का विकास। खड़ी बोली गद्य का जो रूप आज हमारे सामने है वो सहज ही विकसित नहीं हो गया था। इसके विकास में परिस्थितियों, संस्थाओं और व्यक्तियों की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इनमें से कुछ कारणों की संक्षिप्त चर्चा हम आगे करने जा रहे हैं। 1.4.1 हिंदी गद्य के विकास के कारण। अंग्रेजी साम्राज्य की स्थापना के साथ भारत में परिवर्तनों का जो सिलसिला आरंभ हुआ, उसने भारतीय जनजीवन पर बहुत व्यापक असर छोड़ा। ये परिवर्तन किसी एक क्षेत्र से कई परिवर्तनों का सीधा संबंध हिंदी गद्य के विकास से है। नीचे इनका रहा है। संबद्ध नहीं थे। इनमें से संक्षिप्त विवरण दिया जा। ईसाई मिशनरियां, आप जानते हैं हमारा देश धर्मनिरपेक्ष है और यहाँ हिंदू, मुसलमान ही नहीं, ईसाई धर्म को मानने वाले भी बहुत बड़ी संख्या में हैं। दक्षिण भारत के केरल और पूर्वी भारत के कई छोटे प्रदेशों में ईसाई धर्म को मानने वालों की संख्या काफी अधिक है।
मुगलों के शासन के उत्तर काल में ईसाई धर्म प्रचारक इस देश में आए थे। जब अंग्रेजों ने भारत को पराधीन बनाया और अपना शासन स्थापित किया तो ईसाई धर्म प्रचारकों की गतिविधियां भी तेज हो गई। धर्म प्रचार के लिए उन्होंने भारतीय भाषाओं का सहारा लिया। इनमें हिंदी भी एक थी। 19वीं सदी में इन प्रचारकों ने ईसाई धर्म का प्रचार करने के लिए हिंदी गद्य में कई पुस्तकें तैयार की। इस प्रकार उन्होंने हिंदी गद्य के विकास में योगदान दिया। गद्य के विकास की आरंभिक चर्चा में आपने देखा है कि जनता तक अपना संदेश पहुंचाने के लिए बोलचाल के गद्य का प्रयोग होता था। ईसाई धर्म प्रचारकों ने भी जनता की भाषा में प्रचार शुरू किया। हिंदी गद्य में छोटी छोटी प्रचार पुस्तिकाओं तथा धर्म ग्रंथ बाइबल के हिंदी अनुवाद से ईसाई धर्म के प्रचार को जहां गति मिली, वहां प्रकारांतर से इससे हिंदी गद्य के विकास में सहायता भी मिली। नवीन आविष्कार। अंग्रेजों ने अपने साम्राज्य को सुदृढ़ करने के लिए मुद्रण, यातायात और संचार के नए साधनों का इस्तेमाल किया। ईस्ट इंडिया कंपनी ने सन 1844 से 1856 के बीच देश के दूर दूर के क्षेत्रों को रेल और तार से जोड़ दिया। मुद्रण, तार और रेल ने जनजीवन में बड़ा परिवर्तन ला दिया। मुद्रण यंत्रालयों, प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना ने हिंदी सहित विभिन्न भाषाओं में पत्र पत्रिकाओं और पुस्तकों का प्रकाशन संभव बनाया। यातायात के तेज साधनों ने इन पत्र पत्रिकाओं और पुस्तकों को रेल तथा अन्य तेज वाहनों से जल्दी से जल्दी दूसरे शहरों तक पहुंचाना आरंभ किया। तार की सुविधा से समाचारों को जल्दी प्राप्त करना और भेजना शुरू हुआ। इसी से बड़ी मात्रा में समाचार पत्रों का प्रकाशन और प्रसारण संभव हुआ और इसी कारण गद्य लेखन का तेजी से विस्तार हुआ। शिक्षा का विस्तार। सन 1834 में लॉर्ड मैकॉले में ब्रिटिश पार्लियामेंट के सामने भारत में अंग्रेजी शिक्षा को प्रचारित करने की आवश्यकता पेश की। सन 1835 में अंग्रेजी भाषा के माध्यम से नए ढंग की शिक्षा देने की शुरुआत की गई। इससे पहले तक भारत में शिक्षा संस्कृत और फारसी के माध्यम से दी जाती थी। राजा राममोहन राय अंग्रेजी शिक्षा के पक्षधर थे क्योंकि उनका विचार था कि संस्कृत और फारसी की शिक्षा से भारत नए युग में प्रवेश नहीं कर सकता। अंग्रेजी शिक्षा का लाभ भी हुआ। इससे भारतीयों को पश्चिमी सभ्यता और संस्कृति की गहरी जानकारी प्राप्त हुई। इससे भारतीयों को जहां अपनी परंपरा को नई दृष्टि से देखने का अवसर मिला, वहां अपनी संस्कृति और राष्ट्रीय परंपरा के प्रति स्वाभिमान भी जागृत हुआ। शिक्षा के लिए जिन नए स्कूलों और कॉलेजों की स्थापना की गई थी उनमें अंग्रेजी के साथ साथ कहीं कहीं हिंदी उर्दू की शिक्षा भी दी जाती थी। सन 1800 में स्थापित फोर्ट विलियम कॉलेज में सन 1803 से हिंदी उर्दू की पढ़ाई आरंभ हुई और सन 1824 से हिंदी की पढ़ाई का विशेष प्रबंध हुआ। इस कॉलेज के संचालकों की नीति हिंदी के बहुत अनुकूल नहीं थी। सन 1823 में आगरा कॉलेज की स्थापना हुई और उसमें हिंदी शिक्षा की व्यवस्था की गई। सन 1817 ई में कलकत्ता स्कूल बुक सोसाइटी और सन 1833 में आगरा स्कूल बुक सोसाइटी की स्थापना हुई। इन संस्थाओं ने अच्छे अच्छे पाठ्य ग्रंथ तैयार करवाए। इस तरह शिक्षा के विस्तार ने भी हिंदी गद्य को विकसित करने में मदद की। समाज सुधार आंदोलन 19वीं सदी में कई समाज सुधार आंदोलनों की शुरुआत हुई।
इन आंदोलनों का मुख्य उद्देश्य था भारतीय समाज में व्याप्त बुराइयों को दूर करना तथा जनता में अपने देश और धर्म के प्रति चेतना जगाना। चूंकि जनता तक अपना संदेश पहुंचाने के लिए जनता की भाषा आवश्यक थी, अतः जिन नेताओं ने इस कार्य को शुरू किया, उन्होंने जनता की भाषा में अपने मत का प्रचार किया। राजा राममोहन राय ने ब्रह्म समाज द्वारा ये कार्य किया। स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की और अपनी पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश की रचना हिंदी गद्य में ही की। श्रद्धा राम फुल्लौरी तथा नवीन चंद्र राय ने भी समाज सुधार के लिए हिंदी गद्य का ही सहारा लिया। पंजाब में हिंदी प्रचार के लिए इन्होंने पत्र निकाला और गद्य में रचनाएं भी की। हिंदी गद्य पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन मुद्रण की सुविधा से पत्र पत्रिकाओं का प्रकाशन सरल हो गया। 30 मई सन 1826 ई में पंडित जुगल किशोर शुक्ल ने कलकत्ता से हिंदी में उदंत मार्तंड पत्र का प्रकाशन आरंभ किया। ये हिंदी का पहला समाचार पत्र था। ये साप्ताहिक पत्र था। उदंत मार्तंड नवयुग के आगमन की सूचना लेकर आया। उस समय हिंदी पाठकों की संख्या बहुत कम थी। लगभग डेढ़ वर्ष निकलकर 4 दिसंबर 1827 ई को ये पत्र बंद हो गया। पत्र निकालने का उद्देश्य स्पष्ट करते हुए पत्र ने अपने पहले अंक में लिखा था, यह उदंत मार्तंड अब पहले पहल हिंदुस्तानियों के हित के हेतु जो आज तक किसी ने नहीं चलाया, पर अंग्रेजी ओ पारसी ओ बंगले में जो समाचार का कागज छपता है उसका सुख उन बोलियों के जानने ओ पढ़ने वालों को ही होता है। इससे सत्य समाचार हिंदुस्तानी लोग देखकर आप पढ़ ओ समझ ले या ओ पराई अपेक्षा न करें ओ अपने भाषे की उपज न छोड़ें। इसलिए हिंदी का दूसरा पत्र बंगदूत का प्रकाशन 9 मई सन अठारह सौ उनतीस को कलकत्ता में हुआ था। कलकत्ता से ही अठारह सौ चौंतीस ई में प्रजामित्र नाम का तीसरा हिंदी पत्र प्रकाशित हुआ। हिंदी भाषी क्षेत्र से पहला समाचार पत्र 1844 में निकला था। इसका नाम बनारस था और इसे राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने निकाला था। 1846 ई में मौलवी नासिरुद्दीन के संपादकत्व में मार्तंड नामक एक और पत्र प्रकाशित हुआ। इस तरह 19वीं सदी के पूर्वार्ध में कई समाचार पत्र प्रकाशित हुए। 19वीं सदी के उत्तरार्ध में तो पत्र पत्रिकाओं की संख्या काफी बढ़ गई। पत्र पत्रिकाओं ने हिंदी गद्य को विकसित और परिमार्जित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 1.4.2 प्रारंभिक गद्य लेखन। सन 1800 में अंग्रेजों के प्रयास से कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना हुई। सन 1803 ई में इस कॉलेज के हिंदी उर्दू अध्यापक जॉन गिलक्राइस्ट ने हिंदी और उर्दू में पुस्तकें लिखाने का प्रयत्न किया। इन्होंने कई मुंशियों की नियुक्ति की। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार जॉन गिलक्राइस्ट प्रधान रूप से हिंदुस्तानी या उर्दू के पक्षपाती थे, परंतु वे जानते थे कि उस भाषा की आधारभूत भाषा हिंदवी या हिंदुई थी। इसी आधारभूत भाषा की जानकारी के लिए उन्होंने कुछ भाषा मुंशियों की सहायता प्राप्त की। हिंदी साहित्य उद्भव और विकास परी।
दो सौ छब्बीस भाषा मुंशियों में श्री लल्लूलाल जी और पम सदल मिश्र ने हिंदी में गद्य पुस्तकें लिखी। इसी समय दिल्ली निवासी मुंशी सदासुखलाल जी ने बहुत ही सुंदर भाषा में भागवत की कथा का सुखसागर नाम से भाषांतर किया और लखनऊ के मुंशी इंशाअल्लाह खां ने रानी केतकी की कहानी नाम से एक ऐसी कथा लिखी जिसमें अरबी फारसी के शब्दों को हटाकर शुद्ध हिंदी लिखने की कोशिश की गई थी। हिंदी गद्य के आरंभिक विकास में इन चारों लेखकों का महत्वपूर्ण योगदान है। मुंशी सदासुखलाल नेयाज सत्रह सौ छियालीस eighteen twenty four Urdu और फारसी के अच्छे लेखक और कवि थे। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार इनकी भाषा कुछ निखरी हुई और सुव्यवस्थित है, पर तत्कालीन प्रचलित पंडिताओं प्रयोग भी इनमें मिल जाते हैं। सुखसागर के अतिरिक्त विष्णु पुराण के प्रसंगों के आधार पर आपने एक अपूर्ण ग्रंथ की भी रचना की थी। सदासुखलाल जी की भाषा में सहजता और स्वाभाविकता है। इनकी भाषा का यह उदाहरण द्रष्टव्य है। विद्या इस हेतु पढ़ते हैं कि तात्पर्य इसका जो सतोवृत्ति है वो प्राप्त हो और उससे निज स्वरूप में लय होजिए। इस हेतु नहीं पढ़ते हैं कि चतुराई की बातें कह के लोगों को बहकाए, फुसलाए और सत्य छिपाए, व्यभिचार कीजिए और सुरापान कीजिए और मन को की तमोवृत्ति से भर रहा है निर्मल न कीजिए। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी की उक्त पुस्तक से उद्धृत संस्करण उन्नीस सौ बावन ई परी दो सौ अट्ठाईस मुंशी इंशाअल्लाह खां मृत्यु सन अठारह सौ अठारह ने सन सत्रह सौ अट्ठानवे और अठारह सौ तीन के बीच उदयभान चरित या रानी केतकी की कहानी की रचना की थी। कहानी लिखने का कारण स्पष्ट करते हुए मुंशी जी ने लिखा था, एक दिन बैठे बैठे यह बात अपने ध्यान में चढ़ी कि कोई कहानी ऐसी कहिए कि जिसमें हिंदवी छूट और किसी बोली का पुट न मिले, तब जाके मेरा जी फूल की कली के रूप में खिले। बाहर की बोली और गंवारी कुछ उसके बीच में न हो। बस जैसे भले लोग अच्छों से अच्छे आपस में बोलते चालते हैं, ज्यों का त्यों वही सब डौल रहे और छांव किसी की न हो। यह नहीं होने का। हिंदी साहित्य का इतिहास से उद्धृत परी दो सौ उनतीस इंशाअल्लाह खान ने अपनी भाषा को बाहर की बोली अरबी, फारसी, तुर्की, गंवारी, ब्रजभाषा, अवधी आदि और भाखापन संस्कृत शब्दों का मेल से मुक्त रखने की प्रतिज्ञा की थी, किंतु उनके वाक्य विन्यास पर फारसी का स्पष्ट प्रभाव दिखाई देता है। शुक्ल जी के अनुसार आरंभ काल के चारों लेखकों में इंशा की भाषा सबसे चटकीली, मटकीली, मुहावरेदार और चलती है। वहीं पर दो सौ उनतीस उनकी भाषा का एक उदाहरण देखिए। इस बात पर पानी डाल दो, नहीं तो पछताओगी और अपना किया पाओगी। मुझसे कुछ न हो सकेगा। तुम्हारी जो कुछ अच्छी बात होती तो मेरे मुंह से जीते जी न निकलती, पर यह बात मेरे पेट नहीं पच सकती। तुम अभी अल्हड़ हो, तुमने अभी कुछ देखा नहीं। हिंदी साहित्य का इतिहास से उद्धृत परी दो सौ तीस लल्लूलाल जी सन सत्रह सौ तिरसठ अठारह सौ पच्चीस फोर्ट विलियम कॉलेज से संबद्ध थे। इन्होंने भागवत के दशम स्कंद की कथा के आधार पर प्रेमसागर की रचना की। इसकी भाषा पर ब्रजभाषा का प्रभाव है। अरबी फारसी के शब्द इसमें कहीं कहीं आ गए हैं, किंतु कोशिश इनसे बचने की है।
द्विवेदी जी के शब्दों में इस ब्रजरंजित खड़ी बोली में भी वो सहज प्रवाह नहीं है जो सदासुखलाल की भाषा में है। शुक्ल जी की दृष्टि में इसकी भाषा नित्य व्यवहार के अनुकूल नहीं है। पम सदल मिश्र बिहार के रहने वाले थे और लल्लूलाल जी की तरह फोर्ट विलियम कॉलेज से संबद्ध थे। इन्होंने नासिकेतपाख्यान की रचना की। शुक्ल जी ने लल्लूलाल जी की भाषा से इनकी भाषा की तुलना करते हुए लिखा है कि लल्लूलाल जी के समान इनकी भाषा में न तो ब्रजभाषा के रूपों की वैसी भरमार है और न परंपरागत काव्य भाषा की पदावली का स्थान स्थान पर समावेश। इन्होंने व्यवहारोपयोगी भाषा लिखने का प्रयत्न किया है और जहां तक हो सकता है खड़ी बोली का ही व्यवहार किया है। सदल मिश्र की भाषा में भी वो साफ सुथरापन नहीं है जो सदासुखलाल के यहाँ है। इनकी भाषा पर पूरबी बोली का स्पष्ट प्रभाव दिखाई देता है। आधुनिक हिंदी गद्य का जो आभास सदासुखलाल और सदल मिश्र की भाषा में दिखाई देता है, उसी का आगे विकास हुआ है। 1.4.3 अंग्रेजों की भाषा नीति। अंग्रेजों के आगमन से पूर्व यहाँ की राजकाज की भाषा फारसी थी। लॉर्ड मैकॉले के प्रयत्नों से ईस्ट इंडिया कंपनी की सरकार ने सन 1835 से अंग्रेजी शिक्षा के प्रचार का कार्य शुरू किया। सन 1836 ई तक फारसी ही अदालत की भाषा थी, लेकिन ये भी महसूस किया जा रहा था कि फारसी से आम जनता को काफी परेशानी होती है। इसलिए 1836 ई में ही एक इश्तहारनामे के द्वारा संयुक्त प्रांत के सदर बोर्ड अदालतों की भाषा हिंदी कर दी गई और कहा गया कि जनता नागरी या फारसी में से किसी भी लिपि में अर्जी दे सकती है। सरकार के इस फैसले का विरोध हुआ और सन अठारह सौ सैंतीस में अदालतों की भाषा उर्दू कर दी गई। उपर्युक्त तथ्य से स्पष्ट है कि 19वीं सदी के पूर्वार्ध तक हिंदी के विकास में सरकार की ओर से कोई मदद नहीं मिली। न तो इसे शिक्षा का माध्यम बनाया गया, न अदालतों का और न सरकारी कामकाज का ही। ऐसे समय में भी कुछ लोगों ने हिंदी के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। इनमें राजा शिव प्रसाद सितारहिंद और राजा लक्ष्मण सिंह का नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय है। राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद सन एक आठ दो तीन एक आठ नौ पाँच। राजा शिवप्रसाद शिक्षा विभाग में इंस्पेक्टर के पद पर नियुक्त थे। वे हिंदी के पक्षधर थे, लेकिन सरकारी नीति के कारण उसका खुलकर समर्थन नहीं कर सकते थे। सरकारी हलकों में उर्दू को शिष्ट भाषा और हिंदी को गंवारू भाषा माना जाता था। ऐसी परिस्थिति में राजा जी ने ठेठ हिंदी का सहारा लिया। अरबी, फारसी के शब्दों को ग्रहण करने में भी उन्होंने संकोच नहीं किया। उस समय साहित्य के पाठ्यक्रम के लिए पुस्तकें नहीं थीं। राजा शिवप्रसाद ने स्वयं तो कोर्स की पुस्तकें लिखी ही, पंडित श्रीलाल और पंडित वंशीधर को भी इस कार्य पर लगाया। पाठ्यक्रम के लिए उन्होंने कई कहानियों की रचना की, जिनमें राजा भोज का सपना के इस उदाहरण में आप देखेंगे कि उन्होंने सरल और चलती हिंदी का प्रयोग किया है। वो कौन सा मनुष्य है जिसने महाप्रतापी महाराज भोज का नाम न सुना हो? उसकी महिमा और कीर्ति तो सारे जगत में व्याप्त रही है। बड़े बड़े महिपाल उसका नाम सुनते ही काम उठते और बड़े बड़े भूपति उसके पांव पर अपना सिर नवाते।
बाद में राजा साहब उर्दू के पक्षपाती होते गए। ऐसा शायद अंग्रेज अधिकारियों के दबाव के कारण हुआ। फिर भी उनके प्रारंभिक कार्यों से हिंदी गद्य के विकास में सहायता मिली, इसमें कोई संदेह नहीं। सन अठारह में उन्होंने इतिहास तिमिर नाशक इतिहास ग्रंथ लिखा था। इसका नाम तो संस्कृतनिष्ठ है किंतु भाषा उर्दू के नजदीक है। उन्होंने बनारस नाम का अखबार भी निकाला था। उसकी भाषा भी उर्दूनिष्ठ होती थी। राजा लक्ष्मण सिंह सन एक आठ दो छह, एक आठ नौ छह। राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद के भाषा संबंधी दृष्टिकोण की तीव्र प्रतिक्रिया भी हुई। राजा लक्ष्मण सिंह ने हिंदी और उर्दू को दो अलग अलग भाषाएं माना। उन्होंने कहा कि कुछ अवश्य नहीं है कि अरबी फारसी के शब्दों के बिना हिंदी न बोली जाए और न हम उस भाषा को हिंदी कहते हैं जिसमें अरबी फारसी के शब्द भरे हैं। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने राजा लक्ष्मण सिंह की भाषा पर अपना मत प्रकट करते हुए लिखा है कि राजा साहब की भाषा में तद्भव शब्दों की मात्रा कम नहीं है। यद्यपि वह आरंभिक हिंदी गद्य का ही नमूना है तथापि उसमें वक्ता और श्रोता के अनुकूल होने की क्षमता है और हमारी विशाल साहित्यिक परंपरा के अनुकूल है। भाषा में अरबी फारसी के शब्द नहीं के बराबर है, परंतु वह काव्य की ब्रजभाषा के प्रभाव से एकदम मुक्त नहीं है। राजा साहब ने कालिदास के कई ग्रंथों का अनुवाद किया। उसमें मेघदूत, अभिज्ञान शाकुंतलम का शकुंतला नाटक नाम से अनुवाद और रघुवंश का अनुवाद काफी लोकप्रिय हुआ। राजा साहब की भाषा का उदाहरण देखिए। अनसुया, होले प्रिय वंडा से सखी, मैं भी इसी सोच विचार में हूँ। अब इससे कुछ पूछूंगी। प्रकट, महात्मा तुम्हारे मधुर वचनों के विश्वास में आकर मेरा जी यह पूछने को चाहता है कि तुम किस राजवंश के भूषण हो और किस देश की प्रजा को विरह में व्याकुल छोड़ यहाँ पधारे हो? क्या कारण है जिससे तुमने अपने कोमलगात को कठिन तपोवन में आकर पीड़ित किया है? राजा लक्ष्मण सिंह ने भाषा के प्रश्न के इस कठिन समय में हिंदी का अपना नमूना सामने रखा और हिंदी गद्य को समृद्ध किया। उन्होंने हिंदी भाषा के जिस स्वरूप को प्रोत्साहित किया उससे उर्दू से उसकी दूरी बढ़ी। उर्दूनिष्ठ हिंदी को उन्होंने यहाँ के लोगों के अनुकूल नहीं माना, अतः उन्होंने शुद्ध और संस्कृतनिष्ठ हिंदी को आगे बढ़ाया। इस कार्य के लिए सन 1841 में उन्होंने प्रजाहितैषी नामक पत्र निकाला। इस प्रकार हिंदी गद्य के विकास की दृष्टि से उपर्युक्त दोनों महानुभावों का योगदान पर्याप्त महत्वपूर्ण है। भाषा के भावी रूप का आभास इनकी रचनाओं में मिलता है। ऐसे समय में किसी ऐसे प्रतिभा संपन्न व्यक्ति की आवश्यकता थी जो भाषा को सुव्यवस्थित और परिमार्जित कर सके। इस आवश्यकता की पूर्ति भारतेंदु हरिश्चंद्र ने की। वे युग प्रवर्तक साहित्यकार थे। राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद और राजा लक्ष्मण सिंह के अतिरिक्त भी कई लोगों ने हिंदी गद्य के विकास में योग दिया। उन्होंने अंग्रेजी से अनुवाद किए और पाठ्य पुस्तकें तैयार की। इनमें रामप्रसाद त्रिपाठी, मथुरा प्रसाद मिश्र, ब्रजवासी दास, बिहारी लाल चौबे, शिवशंकर, काशीनाथ खत्री, रामप्रसाद दुबे आदि प्रमुख है। हिंदी के प्रचार प्रसार में आर्य समाज के योगदान को भी नहीं भुलाया जा सकता।
जैसा कि पहले उल्लेख किया जा चुका है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने सत्यार्थ प्रकाश की रचना हिंदी गद्य में ही की थी, यद्यपि वे स्वयं गुजराती भाषी थे। आर्य समाज ने हिंदू धर्म की कुरीतियों को दूर करने और ईसाई धर्म प्रचारकों के प्रभाव को निष्प्राण करने का प्रयत्न किया। इसके लिए आर्य समाज के प्रचारकों ने हिंदी भाषा का सहारा लिया। शुरुआती दौर में आर्य समाज का प्रभाव पंजाब में अधिक था। स्वामी दयानंद के प्रयत्नों से पंजाब में हिंदी और संस्कृत को नवजीवन प्राप्त हुआ। लेकिन इससे पूर्व ही बाबू नवीनचंद्र राय और श्रद्धाराम फुल्लौरी ने पंजाब में हिंदी के लिए अथक प्रयत्न किया था। बाबू नवीनचंद्र राय ने सन अठारह और सन 1880 के बीच भिन्न भिन्न विषयों की बहुत सी हिंदी पुस्तकें तैयार की और दूसरों से तैयारी कराई। नवीनचंद्र राय ने ब्रह्म समाज के सिद्धांतों के प्रचार के उद्देश्य से कई पत्रिकाएं निकाली, जिनमें ज्ञानदायिनी पत्रिका सन अठारह सौ सड़सठ उल्लेखनीय है। हिंदी साहित्य का इतिहास परी 302। बाबू नवीनचंद्र राय का दृष्टिकोण उर्दू के प्रति अनुकूल नहीं था और उन्होंने उसका लगातार विरोध किया। पंजाब में हिंदी को प्रचारित करने में दूसरा महत्वपूर्ण नाम पम श्रद्धाराम फुल्लौरी का था। इन्होंने भी अपने प्रचार द्वारा ईसाई धर्म के प्रभाव को निस्तेज करने का प्रयास किया और धार्मिक और सामाजिक जागृति फैलाने का कार्य किया। श्रद्धाराम जी ने सत्यामृत प्रवाह नाम का एक सिद्धांत ग्रंथ लिखा था, जिसकी भाषा बहुत साफ और प्रौढ़ है। उन्होंने आत्मचिकित्सा, तत्वदीपक, धर्म रक्षा, उपदेश संग्रह आदि पुस्तकें लिखी थीं और भाग्यवती नाम का एक सामाजिक उपन्यास भी लिखा था। यह उपन्यास सन अठारह सौ तिहत्तर ई में प्रकाशित हुआ था। इस प्रकार 19वीं सदी के उत्तरार्ध तक आते आते हिंदी गद्य का व्यापक व्यवहार होने लगा था और साहित्य रचना के लिए आवश्यक जमीन तैयार हो चुकी थी। ऐसे समय में भारतेंदु हरिश्चंद्र जैसे महान व्यक्तित्व का आगमन हुआ, जिनके प्रयासों से हिंदी गद्य को एक नई दिशा और ऊर्जा प्राप्त हुई। 1.5 भारतेंदु युग 1875 1900। भारतेंदु हरिश्चंद्र का जन्म बनारस के एक धनी परिवार में 2 सितंबर सन 1885 को हुआ था। इनके पिता गोपाल चंद्र साहित्य प्रेमी थे। उन्होंने नहुषवध शीर्षक नाटक तथा कुछ कविताएं भी लिखी हैं। भारतेंदु ने घर पर रहकर ही विभिन्न भाषाओं की शिक्षा प्राप्त की। ग्यारह वर्ष की आयु से उन्होंने काव्य रचना आरंभ कर दी थी। विभिन्न विषयों पर अपनी रचनाओं के द्वारा इन्होंने हिंदी साहित्य को समृद्ध किया है। नाटक और काव्य के अतिरिक्त इन्होंने कविवचन सुधा, हरिश्चंद्र मैगजीन तथा हरिश्चंद्र चंद्रिका नामक पत्रिकाओं का संपादन भी किया। पत्रिकाओं के प्रकाशन का महत्व तत्कालीन लेखकों ने भली भांति समझ लिया था। इनके माध्यम से गद्य के विकास में बहुत सहायता मिली। भारतेंदु ने अपने समय तक प्रयुक्त खड़ी बोली के गद्य को परिमार्जित रूप में प्रस्तुत किया है। गद्य के विभिन्न क्षेत्रों निबंध, नाटक, समालोचना आदि में उन्होंने एक नई परंपरा का सूत्रपात किया है। उनकी रचनाएं जहां श्रृंगार, देशभक्ति और ईश्वर भक्ति से जुड़ी हैं, वहीं तत्कालीन समाज की अवस्था को भी दर्शाती है। 35 वर्ष की अल्पायु में सन अठारह सौ पिचासी में उनका देहांत हो गया। हिंदी साहित्य के लिए किए गए उनके कार्यों के युगांतकारी प्रभाव हुए।
भाषा के मामले में उन्होंने अपनी अवधारणा स्पष्ट की। वे निज भाषा के विकास के पक्षधर थे, इसलिए उन्होंने लिखा है, निज भाषा उन्नति है, सब उन्नति को मूल। बिनु निज भाषा ज्ञान के मित्त न हिय को शूल। भारतेंदु के मौलिक नाटक है वैदिकी हिंसा हिंसा न भवती, प्रेम योगिनी, विषस्य विषमौषधम, श्री चंद्रावली नाटिका, भारत दुर्दशा, नील देवी, अंधेर नगरी आदि। उनके द्वारा अनुदित नाटक है विद्या सुंदर, पाखंड, विडंबन, मुद्रा राक्षस, सत्य हरिश्चंद्र, कपूर मंजरी, दुर्लभ बंधु आदि। जनजीवन से ली गई सामग्री का उपयोग करते हुए उन्होंने अपनी रचनाओं में समाज सुधार और देशभक्ति का भी ध्यान रखा है। भारतेंदु अपने समय के लेखकों को प्रेरित किया करते थे। उनके प्रभाव और प्रयास से लेखकों की एक ऐसी मंडली तैयार हुई जिसने भारतेंदु की परंपरा को आगे बढ़ाया। भारतेंदु मंडल के लेखक थे प्रताप नारायण मिश्र, पम बालकृष्ण भट्ट, पम बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, जगन्नाथ दास रत्नाकर, बालमुकुंद गुप्त, श्रीनिवास दास, राधा कृष्ण दास, राधाचरण गोस्वामी आदि। गद्य की विविध विधाओं पर इन लेखकों ने कलम चलाई है। निबंध, नाटक, उपन्यास आदि विधाओं में इन लेखकों की रचनाएं आज भी श्रेष्ठता का प्रतीक बनी हुई हैं। नाटक के क्षेत्र में भारतेंदु के योगदान की चर्चा हम कर चुके हैं। उनके अलावा प्रताप नारायण मिश्र ने भी इस विधा में लेखन किया है। उन्होंने भारत दुर्दशा नाटक में पात्रों का मानवीकरण किया है। इस नाटक के पात्रों लाज, विद्या, आलस्य, मदिरा आदि को मिश्र जी ने मानव रूप में प्रस्तुत किया है। कली कौतुक रूपक, हठी हमीर नाटक, गो संकट नाटक आदि के अलावा मिश्र जी ने भी पेट, मोच, दान, जुआ आदि पर निबंध भी लिखे हैं। इसके अलावा इन्होंने ब्राह्मण पत्रिका भी निकाली और उसका संपादन किया। पम बालकृष्ण भट्ट ने सन 1877 में प्रयाग से हिंदी प्रदीप नामक मासिक पत्रिका निकाली। इस पत्रिका में विभिन्न विषयों पर लेख, नाटक, निबंध आदि प्रकाशित होते थे। भट्ट जी ने पद्मावती, शिशुपालवध और चंद्रसेन नामक नाटक लिखे। सौ अजान एक सुजान और नूतन ब्रह्मचारी नामक उपन्यासों की रचना के अलावा उन्होंने आंख, कान, नाक आदि विषयों पर ललित निबंध भी लिखे। पम बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन ने भारतेंदु से प्रेरणा पाकर भारत सौभाग्य और वीरांगना रहस्य नामक नाटकों की रचना की। इनके द्वारा रचे गए निबंधों में अर्थ की गंभीरता और विचारों की सूक्ष्मता दिखाई देती है। आनंद कादम्बिनी मासिक पत्र के अलावा एक साप्ताहिक पत्र नीरद भी निकाला। बालमुकुंद गुप्त ने हिंदी निबंध के विकास में योग दिया। शिवशंभू के चिट्ठे इनकी प्रसिद्ध रचना है। लाला श्रीनिवास दास ने प्रहलाद चरित्र, तप्ता संवरण, रणधीर प्रेम मोहिनी तथा संयोगिता स्वयंवर नामक नाटकों की रचना की। परीक्षा गुरु नामक इनके उपन्यास की गणना हिंदी के प्रारंभिक उपन्यासों में की जाती है। राधाकृष्ण दास ने दुखिनी बाला, महारानी पद्मावती, महाराणा प्रताप तथा सती प्रताप शीर्षक नाटकों की रचना की।
इन्होंने निस्सहाय हिंदू नामक उपन्यास भी लिखा। भारतेंदु मंडल के इन लेखकों की रचनाओं का अवलोकन करने पर यह स्पष्ट हो जाता है कि हिंदी गद्य के विकास में इनका महत्वपूर्ण योगदान है। नाटक, निबंध, उपन्यास आदि विधाओं का प्रारंभ इस युग में हुआ जिससे हिंदी गद्य के विकास को बल मिला। भारतेंदु ने स्वयं बंगला आदि अनुवाद के कार्य किए तथा अन्य लेखकों को भी इसकी प्रेरणा दी। अनुवाद कार्य के द्वारा भी हिंदी गद्य का विस्तार संभव हो सका। 1.6 द्विवेदी युग 1900 1920। हम देख चुके हैं कि भारतेंदु जैसे प्रतिभा संपन्न व्यक्ति के कारण हिंदी गद्य के विकास में किस प्रकार गति आई। उनकी प्रेरणा से लेखकों की एक मंडली ही तैयार हो गई थी। इस मंडली ने अपने लेखों से हिंदी गद्य को समृद्ध किया था। इस दौर में अंग्रेजी पढ़े लिखे लोगों ने भी हिंदी में लेखन का कार्य किया था। इस युग के लेखकों की दृष्टि हिंदी के प्रचार प्रसार पर अधिक थी, अतः इनकी भाषा में त्रुटियां नजर आती हैं। स्वयं भारतेंदु मंडल के लेखकों में भाषागत दोष थे। वे इच्छा किया, आशा किया आदि प्रयोग किया करते थे। भाषा बिगड़ने का एक और कारण ये था कि अब हिंदी के उन पाठकों की संख्या बढ़ गई थी जो अनूदित उपन्यास पढ़ने में रुचि रखते थे, लेकिन अन्य भाषाओं से हिंदी में अनुवाद करने वालों ने इस भाषा की अच्छी जानकारी प्राप्त करना आवश्यक नहीं समझा। उन्होंने शब्दकोश से अर्थ लगाकर ही अनुवाद का कार्य शुरू कर दिया। इस प्रकार जहां एक और अंग्रेजी शब्दों के अर्थ के आधार पर स्वार्थ लेना, जीवन होड़ जैसे प्रयोग अनुवाद में होने लगे, वहीं बांग्ला के शब्दों के अर्थ पर सिहरना, बसंत रोग आदि शब्दों का हिंदी में प्रयोग होने लगा। भाषा में व्याप्त इस अराजकता को अनुशासनबद्ध करने का जरूरी काम किया महावीर प्रसाद द्विवेदी ने। पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका के माध्यम से भाषा के परिमार्जन का महत्वपूर्ण कार्य किया। सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन इंडियन प्रेस इलाहाबाद से सन 1900 में शुरू हुआ। सन 1903 से इसके संपादक आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी बनाए गए। द्विवेदी जी सरस्वती पत्रिका के सन 1920 तक संपादक रहे। हिंदी गद्य के विकास में ही नहीं, आधुनिक हिंदी भाषा और साहित्य के विकास में भी सरस्वती का अप्रतिम योगदान है। सरस्वती को द्विवेदी जी के संपादन में जितनी प्रतिष्ठा प्राप्त हुई, उतनी किसी अन्य हिंदी पत्रिका को प्राप्त नहीं हुई। द्विवेदी जी के संपादकत्व में सरस्वती ने 20वीं शती के आरंभिक दो दशकों के प्रतिनिधि साहित्य को प्रस्तुत करने का मंच प्रदान किया। सरस्वती ने उस समय की राष्ट्रीय आकांक्षा को वाणी दी। सरस्वती ने ज्ञान विज्ञान के नए नए क्षेत्रों में प्रवेश किया और यह प्रमाणित किया कि हिंदी में भी जटिल से जटिल विषयों को प्रस्तुत करने की क्षमता निहित है। सरस्वती ने हिंदी गद्य को गद्य की सभी विधाओं से संपन्न बनाने का महत्वपूर्ण प्रयत्न किया।
सरस्वती ने हिंदी गद्य को परिनिष्ठित रूप दिया, उसमें व्याप्त अनगढ़पन और अराजकता को समाप्त कर उसे एकरूपता प्रदान की। सरस्वती ने हिंदी गद्य और पद्य की भाषा के द्वंद्व को समाप्त किया और पद्य के लिए भी खड़ी बोली को सुनिश्चित किया। ऊपर गिनाए गए ये सभी कार्य ऐतिहासिक महत्व के हैं और सरस्वती ने ये सभी कार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपादकत्व में किया था। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी 1861-1938 स्वयं कवि थे, लेकिन उन्हें कवि के रूप में उतनी प्रतिष्ठा नहीं मिली जितनी अपने निबंध और समालोचनाओं के कारण मिली थी। द्विवेदी जी ने सबसे बड़ा काम ये किया कि उन्होंने सरस्वती में प्रकाशन के लिए आने वाली रचनाओं की भाषाओं को सुधार कर परिमार्जित और एकरूप किया। द्विवेदी जी भाषा के प्रति बहुत सजग रहते थे और उनकी कोशिश रहती थी कि खड़ी बोली हिंदी अपना मानक रूप ग्रहण करे, क्योंकि इसके बिना हिंदी में किसी महान साहित्य की रचना संभव नहीं थी। द्विवेदी जी ने उस युग की राष्ट्रीय चेतना और नवजागरण की भावना को पूरी तरह आत्मसात किया था और उसे ही हिंदी साहित्य के लिए आदर्श मानते थे। उन्होंने साहित्य के मध्ययुगीन आदर्शों का विरोध किया, रीतिकालीन भावबोध और कलारूपों को अस्वीकार किया और अपने युग और समाज की जरूरतों के अनुकूल साहित्य रचने की प्रेरणा लेखकों में जगाई। उन्होंने साहित्य को समाज से जोड़ा। उन्होंने साहित्य को ज्ञान से जोड़ते हुए कहा कि ज्ञानराशि का संचित कोष ही साहित्य है। उन्होंने स्पष्ट रूप से घोषणा की कि किसी देश की उन्नति अगर देखनी हो तो उस देश के साहित्य को देखना चाहिए। उन्होंने बुद्धिजीवियों का आह्वान किया कि वे अपनी भाषा में उत्कृष्ट साहित्य की रचना कर अपने देश और समाज को नई दिशा दें। महावीर प्रसाद द्विवेदी की सरस्वती के माध्यम से प्रेमचंद, मैथिली शरण गुप्त, माधव प्रसाद मिश्र, बालमुकुंद गुप्त, नाथूराम शर्मा, शंकर, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरिऔध, रामचंद्र शुक्ल, पद्म सिंह शर्मा आदि लेखकों को ख्याति मिली और उनका महत्वपूर्ण साहित्य जनता तक पहुंचा। द्विवेदी युग में गद्य की विभिन्न विधाओं का उत्कृष्ट साहित्य लिखा गया। विशेष रूप से उपन्यास, कहानी, निबंध और आलोचना के क्षेत्र में इस युग में महत्वपूर्ण काम हुआ। इसी युग में इन विधाओं का अपना स्वतंत्र व्यक्तित्व बना और इसी स्वतंत्र व्यक्तित्व की नींव पर बाद में इन गद्य विधाओं ने महान साहित्यकार और महान रचनाएं दी। कहानी, उपन्यास के क्षेत्र में प्रेमचंद, नाटक के क्षेत्र में जयशंकर प्रसाद, निबंध के क्षेत्र में बालमुकुंद गुप्त, पूर्ण सिंह, रामचंद्र शुक्ल तथा आलोचना के क्षेत्र में रामचंद्र शुक्ल इसी युग की देन थे। इसके अतिरिक्त जीवनी, आत्मकथा, संस्मरण, यात्रा वृतांत जैसी कई नई विधाओं में भी महत्वपूर्ण लेखन हुआ। आगे हम द्विवेदी युग में गद्य की विभिन्न विधाओं का संक्षिप्त परिचय देंगे। गद्य की विविध विधाओं का विस्तृत अध्ययन आप अगली इकाई में करेंगे। नाटक। हिंदी में नाटकों की शुरुआत भारतेंदु युग में हो चुकी थी। भारतेंदु युग के प्रायः सभी रचनाकारों ने नाटकों की रचना की थी। स्वयं भारतेंदु ने नाटकों की रचना के साथ नाटक पर एक लंबा लेख भी लिखा था।
द्विवेदी युग में नाटकों का वैसा विकास नहीं हो पाया, यद्यपि इस दौरान भी कई नाटक लिखे गए और दूसरी भाषाओं के कई महत्वपूर्ण नाटकों के हिंदी अनुवाद भी किए गए। इस अवधि में बंगला, अंग्रेजी और संस्कृत के महत्वपूर्ण नाटकों के अनुवाद किए गए। बंगला नाटकों में से द्विजेंद्र लाल राय, रविंद्रनाथ ठाकुर, गिरीश चंद्र घोष, क्षीरोद प्रसाद की रचनाओं के अनुवाद किए गए। अंग्रेजी नाटकों में शेक्सपियर के नाटकों हैमलेट, मैकबेथ, रोमियो जूलियट आदि के अनुवाद भी किए गए। संस्कृत के नाटकों में कालिदास, भवभूति आदि के नाटकों के अनुवाद हुए थे, जो बहुत लोकप्रिय हुए। मौलिक नाटकों के क्षेत्र में पम किशोरी लाल गोस्वामी, चौपट चपेट और मयंक मंजरी, अयोध्या सिंह उपाध्याय, रुक्मिणी परिणय और प्रद्युम्न विजय व्यायोग, पम ज्वाला प्रसाद मिश्र, सीता वनवास, बाबू शिवनंदन सहाय, सुदामा नाटक आदि ने कई नाटक लिखे, लेकिन उनके नाटक अत्यंत साधारण स्तर के ही कहे जाएंगे। इस दौर में पारसी थिएटर के नाटकों ने काफी लोकप्रियता अर्जित कर ली थी, लेकिन साहित्यिक दृष्टि से वे अधिक मूल्यवान नहीं माने गए। नाटकों के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य की शुरुआत जयशंकर प्रसाद ने की, जिन्होंने नाटकों का एक नया ढांचा खड़ा किया और उन्हें साहित्यिक उत्कृष्टता प्रदान की। उपन्यास। उपन्यास आधुनिक युग की प्रतिनिधि विधा है। इसे आधुनिक युग का महाकाव्य कहा गया है। गद्य के विकास के साथ हिंदी में भी उपन्यास लेखन की शुरुआत हुई। भारतेंदु से पूर्व श्रद्धाराम फिल्लौरी ने भाग्यवती नामक उपन्यास की रचना की थी। स्वयं भारतेंदु युग में भी कई उपन्यास लिखे गए, जिनमें लाला श्रीनिवास दास का शिक्षाप्रद उपन्यास परीक्षा गुरु अत्यंत महत्वपूर्ण माना गया। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे अंग्रेजी धन का पहला मौलिक उपन्यास कहा था। भारतेंदु युग में ही राधाकृष्ण दास का निस्सहाय हिंदू अठारह सौ छियासी, पम बालकृष्ण भट्ट का नूतन ब्रह्मचारी उन्नीस सौ छियासी, सौ अजान और एक सुजान अठारह सौ बानवे, मेहता लज्जाराम शर्मा का स्वतंत्र रमा और परतंत्र लक्ष्मी अठारह सौ निन्यानवे और धूर्त रसिकलाल अठारह सौ निन्यानवे आदि कई उपन्यास लिखे गए। अधिकतर उपन्यासों में सामाजिक समस्याओं को कथा का विषय बनाया गया था। द्विवेदी युग में उपन्यासों के क्षेत्र में महत्वपूर्ण कार्य देवकीनंदन खत्री ने किया। उन्होंने चंद्रकांता और चंद्रकांता संतति के नाम से कई भागों में तिलस्मी और ऐयारी उपन्यास लिखे। इन उपन्यासों को जबरदस्त लोकप्रियता हासिल हुई। कहा जाता है कि इन उपन्यासों को पढ़ने के लिए कई लोगों ने हिंदी सीखी। बाबू देवकीनंदन खत्री के उपन्यासों में कथा इतने रोचक ढंग से चलती है कि एक बार आरंभ करने के बाद उन्हें छोड़ पाना कठिन हो जाता है। देवकीनंदन खत्री की भाषा बहुत सहज थी। उन्होंने उपन्यासों के लिए उर्दू हिंदी का ऐसा मिश्रित रूप स्वीकार किया था जो सबके लिए ग्राह्य हो। भाषा के इसी रूप को बाद में प्रेमचंद ने अपने लेखन में और अधिक विकसित किया था। हिंदी गद्य का विकास। द्विवेदी युग में ही पम किशोरीलाल गोस्वामी ने भी कई उपन्यास लिखे। शुक्ल जी के शब्दों में इनके उपन्यासों में समाज के कुछ सजीव चित्र, वासनाओं के रूप, रंग, चित्ताकर्षक वर्णन और थोड़ा बहुत चरित्र चित्रण भी अवश्य पाया जाता है।
गोस्वामी जी ने पैंसठ के करीब छोटे बड़े उपन्यास लिखे थे और उपन्यास नाम से मासिक पत्र भी निकाला था। इनके उपन्यासों में चपला तारा, तरुण तपस्विनी, रजिया बेगम, लीलावती, लवंगलता उल्लेखनीय है। इसी युग में पम अयोध्या सिंह उपाध्याय ने ठेठ हिंदी का ठाठ अठारह सौ निन्यानवे और अधखिला फूल 1907, लज्जाराम मेहता ने हिंदू गृहस्थ आदर्श दंपति 1904 और बिगड़े का सुधार 1907, बाबू ब्रजनंदन सहाय ने सौंदर्योपासक और राधाकांत 1912 आदि कई उपन्यास लिखे। उपन्यासों के क्षेत्र में सर्वाधिक महत्वपूर्ण योगदान देने वाले प्रेमचंद का आगमन भी इसी युग में हुआ था। प्रेमचंद पहले उर्दू में लिखते थे, बाद में हिंदी में भी लिखने लगे। उनके शुरुआती उर्दू उपन्यासों के हिंदी संस्करण द्विवेदी युग में ही प्रकाशित हुए थे, जिनमें प्रेमा और वरदान का उल्लेख किया जा सकता है। उनका पहला महत्वपूर्ण उपन्यास सेवा सदन 1915 द्विवेदी युग में ही प्रकाशित हुआ था। द्विवेदी युग में दूसरी भाषाओं के भी कई उपन्यासों का अनुवाद हुआ था, विशेष रूप से बांग्ला उपन्यासों का बांग्ला भाषा से बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय, रमेश चंद्र दत्त, हारान चंद्र रक्षित, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय, रविंद्रनाथ ठाकुर आदि लेखकों के कई उपन्यासों के हिंदी अनुवाद किए गए। कहानी। वैसे तो भारत में कहानी की लंबी परंपरा रही है, लेकिन जिसे आधुनिक कहानी कहा जाता है वो अधिक पुरानी नहीं है। हिंदी में पहली कहानी कौन सी लिखी गई, इस पर आज भी विवाद बना हुआ है। आपने इस इकाई में पढ़ा है कि मुंशी इंशाअल्लाह खान ने रानी केतकी की कहानी नाम से कहानी की रचना की थी, लेकिन कहानी की आधुनिक परिभाषा के अनुसार उसे कहानी नहीं माना गया। बाद में राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद ने भी राजा भोज का सपना की रचना की थी, लेकिन ये कहानी लिखने के छिटपुट प्रयास थे। हिंदी कहानी की रचना की शुरुआत बीसवीं सदी के पहले दशक में हुई, जब कई कहानियां प्रकाशित हुई। हिंदी के दो महत्वपूर्ण कहानीकार प्रेमचंद और जयशंकर प्रसाद ने भी कहानी लिखना सन 1900 के बाद शुरू किया था। सन 1911 में प्रसाद की राम कहानी प्रकाशित हुई थी। सन 1915 में चंद्रधर शर्मा गुलेरी की प्रसिद्ध कहानी उसने कहा था प्रकाशित हुई। सन 1915-16 में प्रेमचंद की कहानियां हिंदी में प्रकाशित होने लगी थी। हालांकि उन्होंने उर्दू में कहानियां काफी पहले लिखनी शुरू कर दी थी। द्विवेदी युग में कहानी के क्षेत्र में उल्लेखनीय लेखन करने वाले कहानीकारों में विश्वंभरनाथ शर्मा कौशिक, सुदर्शन, राधिकारमन प्रसाद सिंह, जी पी श्रीवास्तव, चतुरसेन शास्त्री आदि प्रमुख हैं। कहानी के विकास की दृष्टि से प्रेमचंद और जयशंकर प्रसाद का योगदान अप्रतिम है। निबंध और समालोचना। भारतेंदु युग में ही निबंध विधा का महत्वपूर्ण विकास हो चुका था।
भारतेंदु युग में निबंधों में जहां राष्ट्र और समाज के प्रति चिंता व्यक्त हुई थी, वहीं तीखा व्यंग्य और विनोद प्रवृत्ति भी दिखाई दी थी। द्विवेदी युग के निबंधों में यद्यपि व्यंग्य और विनोद की प्रवृत्ति कुछ कम नजर आती है, लेकिन बालमुकुंद गुप्त के निबंधों में हम इस विशेषता को देख सकते हैं। बालमुकुंद गुप्त ने सामयिक और राजनीतिक परिस्थितियों को लेकर कई निबंध लिखे हैं जिनकी व्यंग्यात्मक भाषा और तीव्र राष्ट्रीय भावना अपना ध्यान आकृष्ट करते हैं। शिवशंभू का चिट्ठा नाम से लिखे गए निबंध इस दृष्टि से उल्लेखनीय है। द्विवेदी युग के निबंधकारों में महावीर प्रसाद द्विवेदी का भी महत्वपूर्ण स्थान है। आपने अपने निबंधों द्वारा राष्ट्रीय, सामाजिक, सांस्कृतिक और साहित्यिक प्रश्नों को उठाया। इस दृष्टि से आपके निबंध विचार प्रधान कहे जा सकते हैं। इस युग के अन्य प्रमुख निबंधकारों में पम माधव प्रसाद मिश्र, सरदार पूर्ण सिंह, बाबू श्याम सुंदर दास, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, बाबू गुलाब राय, पम रामचंद्र शुक्ल आदि प्रमुख हैं। द्विवेदी युग में निबंधों की भाषा और अधिक परिमार्जित है। उसका विषय क्षेत्र भी विस्तृत होता है, जिससे नए नए विषयों का विवेचन और वर्णन करने की क्षमता बढ़ती है। द्विवेदी युग की भाषा का आदर्श रूप इस युग के निबंधों में ही देखने को मिलता है। भाषा की सर्जनात्मक क्षमता को गंभीर विवेचन और विश्लेषण तथा भावों की कलात्मक अभिव्यक्ति के लिए प्रयुक्त किया गया है। हिंदी के श्रेष्ठ निबंधकार रामचंद्र शुक्ल के निबंध भी इसी दौर में सामने आए थे। द्विवेदी युग का एक अन्य महत्वपूर्ण योगदान है समालोचना का आरंभ। वैसे तो एक दो कृतियों की छिटपुट आलोचना भारतेंदु युग में भी हुई थी। आनंद कादम्बिनी में लाला श्रीनिवासदास के नाटक संयोगिता स्वयंवर की विशद आलोचना प्रकाशित हुई थी, लेकिन समालोचना की वास्तविक शुरुआत द्विवेदी युग में ही होती है। इस दौर में आलोचना के सैद्धांतिक पक्ष से संबंधित कई निबंध लिखे गए, यद्यपि उन पर पाश्चात्य समीक्षा सिद्धांतों का स्पष्ट प्रभाव प्रकट होता था। भारत में समीक्षा की कोई परंपरा नहीं थी। समीक्षा के नाम पर गुण दोष बताना ही पर्याप्त समझा जाता था, लेकिन द्विवेदी युग में जो समीक्षा पद्धति आरंभ हुई उनमें कृति की विशद व्याख्या भी की जाती थी। इस तरह की पहली पुस्तक महावीर प्रसाद द्विवेदी के कालिदास की निरंकुशता थी, जिसमें लाला सीताराम बी ए के अनुवाद किए हुए नाटकों की भाषा तथा भाव संबंधी दोष बड़े विस्तार से दिखाए गए थे। द्विवेदी जी ने अन्य कई ग्रंथों की समीक्षाएं लिखी थीं। द्विवेदी युग में कई अन्य लेखकों मिश्रबंधु, श्यामसुंदर दास, पद्म सिंह शर्मा, कृष्ण बिहारी मिश्र, बाबू गुलाब राय ने व्यवहारिक समीक्षा को समृद्ध बनाने का महत्वपूर्ण कार्य किया। लेकिन समीक्षा के क्षेत्र में युगांतरकारी कार्य आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किया, जिनके समीक्षा संबंधी कई लेख द्विवेदी युग में ही प्रकाशित हुए। 1.7 प्रेमचंद और उनके बाद। हम देख चुके हैं कि द्विवेदी युग में भाषा के परिमार्जन का महत्वपूर्ण कार्य हुआ था। द्विवेदी युग के बाद कहानी, उपन्यास, नाटक, निबंध आदि के क्षेत्र में जो उल्लेखनीय लेखन हुआ है, उसका विस्तृत अध्ययन यों तो आप इस पाठ्यक्रम की अन्य इकाइयों में करेंगे, पर उसका संक्षिप्त लेखा जोखा यहाँ दिया जा रहा है। द्विवेदी युग के बाद गद्य साहित्य को जिन कुछ साहित्यकारों ने एक नई दिशा दी उनमें प्रेमचंद का नाम प्रमुख है।
यद्यपि प्रेमचंद ने द्विवेदी युग से ही लेखन आरंभ कर दिया था, तथापि उनके उपन्यासों और कहानियों में नवीनता दिखाई देती है। अतः इन विधाओं में उनसे एक नए युग का प्रारंभ माना जाता है। समाज और देश की यथार्थ स्थिति का चित्रण उनकी रचनाओं में मिलता है। उन्होंने साहित्य की अनेक विधाओं में रचनाएं की हैं। प्रेमचंद ने उपन्यास, कहानी, नाटक, निबंध, जीवनियां आदि तो लिखी ही, अनुवाद का कार्य भी किया। अपनी उत्कृष्ट रचनाओं के द्वारा उन्होंने हिंदी कहानी को काफी ऊंचा उठाया। उन्होंने लगभग 300 कहानियों की रचना की है। इनकी कहानियों में विषय की विविधता है। समाज और परिवार की किसी न किसी समस्या को उन्होंने अपनी कहानियों का आधार बनाया है। उनकी अधिकतर कहानियां मानसरोवर के आठ भागों में संकलित हैं। ईदगाह, कफन, शतरंज के खिलाड़ी, पूस की रात, बड़े घर की बेटी, पंचपरमेश्वर, नमक का दरोगा, दूध का दाम आदि उनकी श्रेष्ठ कहानियां हैं। प्रेमचंद की शतरंज के खिलाड़ी कहानी का अध्ययन आप दूसरे खंड में करेंगे। उपन्यास के क्षेत्र में प्रेमचंद की रचनाएं इतनी उच्च कोटि की थीं कि उन्हें उपन्यास सम्राट कहा जाने लगा। इस विधा के विराट फलक पर उन्होंने देश की सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक समस्याओं का यथार्थ चित्रण किया है। गोदान, गबन, रंगभूमि, कर्मभूमि, निर्मला आदि उनके प्रसिद्ध उपन्यास हैं। निर्मला का अध्ययन खंड तीन में करेंगे। प्रेमचंद युग में तथा उनके बाद उपन्यास साहित्य को समृद्धि प्रदान करने वाले अन्य उपन्यासकारों में जयशंकर प्रसाद, चतुरसेन शास्त्री, विश्वंभर नाथ शर्मा कौशिक, पांडेय बेचन शर्मा, उग्र, इलाचंद्र जोशी, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, भगवती चरण वर्मा, उपेंद्रनाथ अश्क, जैनेन्द्र, अज्ञेय, यशपाल, नागार्जुन, फणीश्वरनाथ रेणु, हजारी प्रसाद द्विवेदी, अमृतलाल नागर आदि के नाम उल्लेखनीय हैं। हम जान चुके हैं कि हिंदी कहानी के क्षेत्र में प्रेमचंद का महत्वपूर्ण योगदान है। प्रेमचंद के समकालीन और परवर्ती जिन कहानीकारों ने इस विधा के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है उनमें जयशंकर प्रसाद, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, सुदर्शन, यशपाल, अमृत राय मन्मथनाथ गुप्त, रांगेय राघव, जैनेन्द्र, भगवती चरण वर्मा, इलाचंद्र जोशी, अज्ञेय, रेणु, मोहन राकेश, राजेंद्र यादव, मार्कंडेय, उषा प्रियवंदा, मन्नू भंडारी, कृष्णा सोबती आदि के नाम लिए जा सकते हैं। प्रेमचंद के समकालीन जयशंकर प्रसाद के नाटकों में नवीनता और रचनात्मकता दिखाई देती है, इसलिए इस क्षेत्र में उन्हें युग प्रवर्तक नाटककार माना जाता है। इन्होंने अपने अधिकतर नाटकों में इतिहास को आधार बनाया है। नाटकों के द्वारा उन्होंने राष्ट्रीय चेतना और भारतीय संस्कृति के उज्ज्वल पक्ष को प्रस्तुत किया है। प्रसाद के नाटकों में कामना, जन्मेजय का नाग यज्ञ, राज्यश्री, विशाखा, अजातशत्रु, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त और ध्रुवस्वामिनी का विशेष महत्व स्वीकार किया गया है।
ध्रुवस्वामिनी का अध्ययन आप खंड माइनस पाँच में करेंगे। प्रसाद के बाद नाटक के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वालों में जगदीश चंद्र माथुर, उपेंद्रनाथ अश्क, लक्ष्मीनारायण लाल और मोहन राकेश के नाम लिए जा सकते हैं। जगदीश चंद्र माथुर ने नाटक को रंगमंच से जोड़ने का जो महत्वपूर्ण कार्य किया, मोहन राकेश ने उसे आगे बढ़ाया। जगदीश चंद्र माथुर नाटकों में कोणार्क, पहला राजा और शारदिया बहुत चर्चित हुए। मोहन राकेश ने तीन महत्वपूर्ण नाटकों की रचना की, आषाढ़ का एक दिन, लहरों के राजहंस और आधे अधूरे। पैर तले की जमीन उनके द्वारा लिखित एक अन्य नाटक है जिसे वे पूरा न कर पाए थे। हिंदी के अन्य उल्लेखनीय नाटककार हैं हरिकृष्णा प्रेमी, उदयशंकर भट्ट, लक्ष्मीनारायण मिश्र, जगन्नाथ प्रसाद मिलिंद, लक्ष्मीनारायण लाल, विष्णु प्रभाकर, रमेश बख्शी, मुद्रा राक्षस, असगर वजाहत आदि। नाटकों की एक अन्य विधा है एकांकी नाटक। एकांकी का अर्थ है एक अंक का नाटक। एकांकी के विकास का कारण है आधुनिक युग में समय की कमी। आज के व्यस्त जीवन में आम व्यक्ति कम से कम समय में अधिक से अधिक लाभ चाहता है, अतः साहित्य में एक अंक में समाप्त होने वाली नाट्य विधा का विकास हुआ, जिसे एकांकी नाम दिया गया। कुछ विद्वानों ने जयशंकर प्रसाद के एक घूंट को हिंदी का प्रथम एकांकी माना है, लेकिन कुछ अन्य विद्वान डॉक्टर रामकुमार वर्मा को हिंदी का पहला एकांकीकार मानने के पक्ष में है। वर्मा जी के एकांकी संग्रहों में पृथ्वीराज की आंखें, रेशमी टाई, कौमुदी महोत्सव आदि उल्लेखनीय है। अन्य एकांकीकारों में उपेंद्रनाथ अश्क, विष्णु प्रभाकर, भुवनेश्वर, उदयशंकर भट्ट, लक्ष्मीनारायण मिश्र, हरिकृष्णा प्रेमी, लक्ष्मीनारायण लाल आदि मुख्य हैं। आगामी इकाइयों में आप कौमुदी महोत्सव, रामकुमार वर्मा और रीढ़ की हड्डी, जगदीश चंद्र माथुर पढ़ेंगे। प्रेमचंद के बाद साहित्य की प्रत्येक विधा में बहुत कुछ लिखा गया है। नाटक, एकांकी, उपन्यास और कहानी के समान निबंध, आलोचना तथा गद्य की अन्य विधाओं में भी पर्याप्त प्रगति हुई है। निबंध के क्षेत्र में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने महत्वपूर्ण कार्य किया है। यदि यह कहा जाए कि उनके द्वारा हिंदी निबंध को एक नया जीवन मिला है तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। हिंदी निबंध के विकास में योग देने वाले अन्य लेखकों में आचार्य नंददुलारे वाजपेयी, बाबू गुलाब राय, वासुदेव शरण अग्रवाल, शांतिप्रिय द्विवेदी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, रामवृक्ष बेनीपुरी, डॉक्टर नगेंद्र, विद्यानिवास मिश्र, कुबेरनाथ राय आदि प्रमुख हैं। व्यंग्य निबंध परंपरा को आगे बढ़ाने में हरिशंकर परसाई, शरद जोशी, रविंद्रनाथ त्यागी का नाम लिया जा सकता है। निबंध के समान हिंदी आलोचना के क्षेत्र में भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अत्यधिक महत्वपूर्ण कार्य किया है। शुक्ल जी के बाद हिंदी आलोचना को विकसित करने वालों में आचार्य नंददुलारे वाजपेयी, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, डॉक्टर Nagendra, doctor Devraj, doctor Ramvilas Sharma, Shivdan Singh Chauhan, Gajanan Madhav Muktibodh, Prakash Chandra Gupt, Namvar Singh, Ramswaroop Chaturvedi, Raghuvansh आदि के नाम लिए जा सकते हैं। प्रेमचंद और उनके बाद के साहित्य पर दृष्टि डालने से यह स्पष्ट हो जाता है कि युगीन परिस्थितियों का प्रभाव इस अवधि के साहित्य पर पड़ा है। इस काल की गद्यात्मक रचनाओं में जहां लेखकों ने सामाजिक समस्याओं के यथार्थ चित्रण पर अपनी दृष्टि केंद्रित की, वहीं मनोवैज्ञानिक समस्याओं को भी साहित्य में स्थान दिया। देश की राजनीतिक चेतना का प्रभाव भी साहित्यकारों पर पड़ा। इसी कारण भारत के स्वतंत्रता संग्राम के दिनों में राष्ट्रीय चेतना साहित्य का वर्णीय विषय बन गई थी। अंतर्राष्ट्रीय जगत में जो परिवर्तन हो रहा था उसका प्रभाव भी यहाँ के साहित्य पर पड़ने लगा था। रूस में समाजवाद का उदय विश्व की महत्वपूर्ण घटना थी। इसके फलस्वरूप हिंदी साहित्य में प्रगतिवाद का आगमन हुआ। वर्षों के संघर्ष के बाद सन उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत को स्वतंत्रता मिली। देश की राजनीति में यह महान परिवर्तन था। राष्ट्र स्वतंत्र था, देश की जनता विदेशी शासन के अत्याचार से मुक्त थी। इस राजनीतिक परिवर्तन ने साहित्य पर काफी प्रभाव डाला। दूसरी ओर पश्चिम में जो वैज्ञानिक प्रगति हो चुकी थी उसका आगमन भी भारत में हो रहा था। नई तकनीक की उन्नति से साहित्य में नई विधाओं का जन्म होने लगा। रेल, प्रेस, बिजली, तार, रेडियो आदि वैज्ञानिक साधनों ने जहां लोगों के जीवन में परिवर्तन उपस्थित किया, वहां साहित्य के क्षेत्र में नई विधाओं के विस्तार में भी सहायता पहुंचाई। यात्रावृत्त, डायरी, जीवनी, आत्मकथा, रिपोर्ताज आदि नवीन विधाओं में लेखन का कार्य शुरू हुआ। इन विधाओं के विषय में हम अगली इकाई में जानकारी प्राप्त करेंगे। 1.8 सारांश। आपने हिंदी गद्य के विकास का परिचय देने वाली इस इकाई का ध्यानपूर्वक अध्ययन किया है। आपने इकाई में गद्य और पद्य के अंतर को समझा है। आपने ये भी जाना कि किन कारणों से हिंदी में गद्य का आरंभ और विकास हुआ। हिंदी गद्य की परंपरा को आधुनिक युग से जोड़कर देखा जाता है। हिंदी गद्य के विकास में भारतेंदु हरिश्चंद्र का विशेष योगदान है। लेकिन इकाई में ये भी बताया गया है कि भारतेंदु युग से पूर्व हिंदी गद्य का आरंभ किन परिस्थितियों में हुआ और किन विद्वानों ने इसमें योगदान किया। भारतेंदु को क्यों युग प्रवर्तक समझा जाता है, इनके संबंध में इकाई में विस्तार से चर्चा की गई है। भारतेंदु युग के बाद के काल को द्विवेदी युग के नाम से जाना जाता है। सरस्वती के संपादक महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम से इस युग का नामकरण हुआ है। बीसवीं सदी के आरंभिक दो दशकों में हिंदी साहित्य की विभिन्न विधाओं के विकास में उनका महत्वपूर्ण योगदान है। द्विवेदी युग में गद्य की किन विधाओं में किन किन लेखकों ने योगदान किया है, इसका अध्ययन आप इकाई में पढ़ चुके हैं। द्विवेदी युग के बाद प्रेमचंद के कथा साहित्य और उसके बाद के विकास का भी संक्षिप्त परिचय इकाई में दिया गया है।
हिंदी गद्य की विभिन्न विधाओं के संबंध में विस्तृत अध्ययन आप आगे करेंगे। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप गद्य और पद्य में अंतर बता सकते हैं। हिंदी भाषा संबंधी विभिन्न दृष्टिकोणों को समझ सकते हैं। खड़ी बोली गद्य की आरंभिक स्थितियों का उल्लेख कर सकते हैं। खड़ी बोली गद्य के विकास के कारणों को समझ सकते हैं। भारतेंदु और द्विवेदी युग के गद्य साहित्य के प्रेमचंद एवं उनके बाद के गद्य साहित्य के विकास का उल्लेख कर सकते हैं और विकास को संक्षेप में समझ सकते हैं। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पाठ के साथ।